दोस्तो मैं हूँ इकबाल और आप हैं यूटूब के चैनल माई हिंदी सपोर्ट पर जिस पे आपको मिलते हैं बहुत सारे इंफर्मिशन दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप अपनी वीडियो को नहीं बना सकते हैं दूसरों की वीडियो को लीगल तरीके से अपलोड करके उससे यूटूब के द्वारा कैसे अर्निंग कर सकते हैं दोस्तो ये बहुत असान है अब तक आपने यही जाना होगा कि यूटूब पर अर्निंग करने के लिए सिर्फ और सिर्फ आपको अपनी ही वीडियो की ज़रूरत पड़ती है लेकिन दो तो ऐसा नहीं है क्यों ऐसा नहीं है क्योंकि बहुत से ऐसी कंपनी से लोग हैं जो ये आपको राइट देते हैं कि आप उनके कंटेंट को लीगली यूज करें जिस पे आप उसको मानेटाइज भी कर सकते हैं उसको आप अपलोड कर सकते हैं और यूटूब आप को उस पे कोई भी action यूटूब नहीं लेगा अगर वो upload करने वाला भी उस पे action लेता है तब भी यूटूब उसको नहीं मानेगा क्योंकि उसने पहले खुद ही जो है ये allow कर दिया होता है कि आप उसकी वीडियो को use कर सकते हैं और monetize कर सकते हैं उसको enable कर सकते हैं यानि कि वो एक तरीके से आपकी खुद की वीडियो बन जाती है दोस्तों उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है मैं आपको बताऊंगा बहुत से ऐसे लोग है जो अपनी वीडियो नहीं बनाते हैं या फिर उनको दिक्कात होती है वो अपनी वीडियो को नहीं बना पाते हैं वो उनको नहीं मालुम की वीडियो बनाए कैसे किस टॉपिक पर बनाए कैसे बनाए क्योंकि हर कोई के पास इतना knowledge नहीं होता है और इतना जो है पहुँचे हुए नहीं होते हैं कि खुद का channel start कर सके, इसलिए वो चाहते हैं कि वो दूसरी के videos को upload करके उससे earning करें, तो दोस्तो simple है वो तरीका आपको वो videos youtube से कैसे मिलेंगे, चलिए पुरा process जानते हैं, youtube के search box में आपको जिस भी टॉपिक के वीडियोज चाहिए वो आप पहले सर्च किजिए, मिसाल के तौर पर मैं यहाँ पर सर्च करता हूँ अब जैसा कि आप देख सकते हैं कि मैंने टाइप किया यूटूब में तो आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारे वीडियोज आ गए हैं जिन पर अजारों नहीं बलके लाखों की तादाद में व्यूज है लेकिन थोड़ा वेट किजिए, यह सब वीडियोज आप यूज नहीं कर सकते हैं क्योंकि आपको मालूम नहीं कि इस परसन ने एलाउट किया है यूज करने के लिए आपको अपनी वीडियोज को या नहीं तो आप simply यहां उपर देखिए वीडियो के एक filters बोल के option है, इस options पे आप किलिक करेंगे जैसे ही आप इस पे किलिक करेंगे तो यहां पे आपको बहुत सारे details यहां पे देखने को मिलेंगे Last hour, today, this week, this month, this year, left side में आप देख सकते हैं यहां कि आज कितनी वीडियोज अपलोड हुआ है या फिर आप एक घंटे के वीडियो देखना चाहते हैं या आज के या पिछले हपते के वो सारे के सारे आ जाएंगे अब यहां पे देखे टाइप में वीडियो, चैनल, प्लेलिस्ट, मुवी, सोर्स आप किस क्या वीडियो देखना चाहते हैं या चैनल, प्लेलिस्ट, या मुवी, या कोई शो हो रहा है किसी चैनल का वो कितने मिनेट तक का वीडियो आप देखना चाहते हैं, चार मिनेट तक का या उसके उपर तक का, तो यहां पे वो सेलेक्ट कर सकते हैं फीचर्स में आपको क्या चाहिए, SD चाहिए, कैसे कॉलेटी चाहिए, वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं यहां पर देखिए सब टाइटल है, सब टाइटल का मतलब होता है कि अगर आपको इंगलिश नहीं आती है, लेकिन वो जो है वीडियो इंगलिश में है, तो वहां पर हिंदी में लिखा हुआ आएगा, ठीक है? अब यहां पर देखिए creative comments है, में चीज आपको यही देखना है, creative comments यानि कि आप देखेंगे कोई भी वीडियो को open करके, मैं चलिए ये वीडियो open करता हूँ, इसको pause कर देता हूँ, ठीक है? pause करने के बाद मैं, इस वीडियो के नीचे आते हैं, यहां पर देखिए see more करता हूँ, तो यहां पर देखिए license, standard YouTube license, इस वीडियो को आप use नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यह YouTube license में है, standard YouTube license में, यानि कि जिस बंदे ने इस वीडियो को upload किया है, उसने allow नहीं किया है, आपको इ फिल्टर वाले option पे click करता हूँ, फिर वही option आया, इस बार मैं creative comments पे click करता हूँ, creative comments मतलब वो videos आ जाएंगे आपके सामने जिसको बंदे ने allow किया है कि हर कोई उसे use करता है, अपनी वीडियो की तरह उसको monetize कर सकता है और उससे पैसे कमा सकता है, चलिए इस पे click कर देते है जैसे ही इस पे click किया तो आप देख सकते हैं, बहुत सारे videos आ गये है, creative comments बोलके, यहाँ पे देखें, filters के बगल में creative comments आ गया है, ठीक है, चलिए, यह देखिए, यह तो उपर advertisement है, इसको नहीं, हम यह वाले videos को open करते हैं, open करके एक बार थोड़े इसको pause करता हूँ, और मै नीचे आता हूँ, और इसको see more करता हूँ, जैसे ही इसको see more करता हूँ, तो यहाँ license में देखिए, क्या दिखा रहा है, creative comments, attribution license, reuse allowed, यानि कि आप इसको use कर सकते हैं, reuse allowed, इस बंदे ने अपने videos को reuse के लिए allow किया है, और यह YouTube पे legal है, आप इसके जरिया upload करके पैसे कमा सकत है, आईए देखते हैं इस video को, चलिए इस video को मैं अभी pause कर देता हूँ, दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं, कि how to make paper flowers के मैंने जो video search किया था, तो मुझे ऐसे videos मिल चुके हैं, जिसको मैं reuse कर सकता हूँ, उसको पैसे कमाने के लिए YouTube पर upload कर सकता हूँ, जो कि video मैंने नह ही बनाया है, दूसरे लोगों ने बनाया है, इस तरह से आप ऐसे videos को upload कर सकते हैं, लेकिन एक बात दोस्तों आपको मालूम होना चाहिए है कि आप सिर्फ वही video upload कर सकते हैं, जो reuse के लिए allow हो, यानि कि creative comments videos, उमीद है दोस्तों मेरे ये video आपको पसंद आया होगा, अगर अ अपने friends को इस video को share करें ताके ये information है, उनको मिल सके, वीडियो देखने के लिए दोस्तों आपका बहुत बहुत शुक्रिया